दोस्तों पिछले लेसंस के अंदर हम लोगों ने फोटोशॉप के अंदर क्लिप मास्क और लेयर मास्क जैसी जबद इस टेक्नीक स्टेडी की ये टेक्नीक आने वाले वक्त में हमारे बहुत ज़दा काम आने वाली है अच्छा इस लेसंन में मैं आप लोगों को फोटोशॉप की एक और बहुत इंटरस्टिंग फीचर स्टेडी करवाने जा रहा हूँ जिसका नाम है ग्रेडियंट्स दोस्तों इससे पहले कि मैं आपको फोटोशॉप में ग्रेडियंट्स यूज़ करके दिखाऊं और ये समझाओं कि इनको हम किस तरह से इस्तवाल करते हैं पहले मैं आपको ये समझाना चाहरा हूँ कि ग्रेडियंट्स ऐच्छुली होते क्या है दोस्तों अगर हम कलर को बग़ज़ स्टेडी करें तो yellow के tens बनने शुरू हो जाएंगे इसके बिलकुल बरक्स, अगर मैं इसी yellow के अंदर black add करना शुरू करूँ तो इसके shades बनने शुरू हो जाएंगे दोस्तो इस तरहां से हम किसी भी color के अंदर white या black add करके उसके grades हासल कर सकते हैं यानि कि उसके डिफरेंट टोन्स और शेड्स हासल कर सकते हैं दोस्तों यह जो ग्रेडियंट है इस टूल का मकसद और इसका काम बिलकुल इसी तरह से है जिस तरह से हमारी कलर की टोनल क्रेडेशन काम करती है तो चलें फोटोशॉप की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि ग्रेडियंट टूल का क्या फाइदा है और इसका इस्तमाल किस तरह से किया जाता है अच्छा दोस्तों यहांबे आपलोगों के लिए एक प्रिंट का जो डबिलक बिलए के लिए लुप लिलए लियियंट के नाम से अच्छा अब जनाबी अली हमारे टूलGU बार के ऊपर अगर आप जी प्रेस करें तो यहांबे आपके तूल बार पे ग्रेडियन टूल अवैलिबल है दोस्तो ग्रेडियन टूल की शॉर्ट की है जी जैसे ही आप अल्फबेट जी प्रेस करते हैं तो आप ग्रेडियन टूल पे आ जाते हैं और तूल बार में आपको जो ग्रेडियन टूल है वो एक्टिवेट हो जाता है तो दोस्तों ये हमारा gradient टूल है अब दोड़ा देखते हैं कि इसमें हमारे कुछ important options क्या क्या हैं और इसको हम किस तरह से इस्तमाल करते हैं दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि आपको जो foreground color और background color है ये gradient के अंदर यहां पे आपको नजर आ रहा है अगर मैं यहां पे white की जगा पे blue add कर दूँ तो ये आप देख सकते हैं कि यहां पे आपके पास blue color आ गया है opacity मैं इस वक्त इसकी 100 रखूँगा अगर मैं यहां से इसकी opacity कम कर दूँ तो यहां पे आप देख सकते हैं कि आपके पास transparency यानि के transparent जो है वो आपका background आना शुरू हो जाता है लहादा इसकी opacity हम जो है वो 100 रखते हैं ताके हमारा gradient हमें full proper नजर आए अच्छा यहां पे मैं वापस white पे लेके आता हूँ दोस्तों आपका foreground color और background color अपने foreground color और background color जो चूस किया हुआ है उसी के हवाले से आपका gradient जो है वो बनेगा अच्छा जी यहां पे मैं कुछ important options आपको बताता चलो यहां पे हमारे पास यह तीन चार बहुत important options हैं यहां पे लिखावाजी linear gradient इसके बाद radial gradient फिर angle gradient उसके बाद reflected gradient और फिर diamond gradient दोस्तों यह basically हमारे पास gradient की different types available हैं जिनको हम different तरीके से इस्तमाल कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आता हूँ यहां पे हमारे पास linear gradient पर देखते हैं कि linear gradient क्या है तोस्तों gradient को apply करने का तरीका बहुत ही simple है मैंने अगर यहां पे gradient apply करना है तो मैं उपर से नीचे की तरफ या left से right की तरफ किसी भी direction में मैं अगर drag करूंगा अपने mouse को तो यह आप देख सकते हैं कि जैसे मैं mouse को drag करता हूँ तो हमारा एक gradient जो है वो हमारे इस white background के उपर जो है वो आ जाता है बलके मैं यहां से यह करता हूँ कि background को जो है वो यहां पे layer अलादा कर देता हूँ और एक अलग layer ले ले लेता हूँ जिसमें मैं इसको rename कर देता हूँ जी gradient चालें अच्छा अब यहां पे यह जो हमने linear gradient लिया है अगर आप गोर करें तो यह जो linear gradient है यह line के पैटरन के अंदर इस्तमाल हो रहा है यानि कि अगर मैं यहां से इसको drag करता हूँ तो आप देखें कि यह बिलकुल ऐसे हमारे पास आ रहा है जैसे कि एक line की सूरत में जिस direction में हम line को drag करने है उसी direction के अंदर हमारा gradient जो है वो हमारे पास achieve हो रहा है दोस्तों यह gradient जो है यह बात याद रखें यह background बनाने के लिए बहुत ही ज्यादा useful चीज़ है अगर आप किसी भी किसम कार्ड डिजाइन बना रहे हैं को पोस्टर है कोई magazine एड है आपने अपने client के लिए online client के लिए कोई flyer बनाना है birthday party का या किसी भी invitation कार्ड को आप डिजाइन कर रहे हैं तो याद रखें background बहुत ही खुबसूरत आप create कर सकते हैं gradient tool की मदद से अच्छा जी हम gradient tool के अंदर ये देख रहे हैं linear के बाद एक option हमारे पस यहां पे available है जी radial gradient की दोसो radial gradient में हम जैसे ही drag करते हैं तो आप देखते हैं कि ये radial gradient जो है ये round हमें शकल एक दिखाता है roundness के अंदर radius के अंदर जिससे circle होता है आप देख रहे हैं कि अंदर white आपको नजर आ रहे हैं और जो side हैं उनमें आपको yellow नजर आ रहे हैं अच्छा यहां पर मैं एक और बात आपको बताता चलूँ बहुत जरूरी कि अगर आप ये जो ड्रैग करते हैं mouse के साथ अगर shift hold करके करेंगे तो आपको ये जो ड्रैग है ये बिलकु सीधा आएगा इसके अलावा अगर आप shift को hold कि ये बगएर ये ड्रैग करेंगे तो ये आपका जो gradient है ये खास वार पर अगर आप linear gradient में काम करें तो ये देखें ये आपका gradient जो है वो एक खास उसी direction के अंदर move करेगा लहाज़ अगर आप इसको straight और uniform रखना चाहते हैं एक बड़ा standardized रखना चाहते हैं तो आप क्या करें कि आप ड्रैग करतेवे gradient टूल को shift की की जो है उसको hold कर लें जिससे आपका क्या होगा कि आपका जो gradient है वो बड़ा एक खास सिम्त में आएगा एक खास direction में आएगा यह मैंने आपको radial gradient यह apply करके दिखाया है यह बहुत खुबसूरत चकल होती है gradient की इसी तरह से यहां पे हमारे पास available है जी उसके बाद angle gradient यह आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने यह लगाया तो यहां पे आपको एक angle बनावा नज़र आ गया और उसके साथ साथ कुछ आपको एक जैसे reflection होती है उस तरह से यहां पे हमें नज़र आ रहा है reflected gradient का मतलब है कि यह हमें बिलकुल एक reflection की सूरत में gradient देगा यानि कि यह आप देख सकते हैं यह reflected form के अंदर हमें नज़र आ रहा है अच्छा इसके लावा जणाब यहां पे हमारे पास एक आखरी option है diamond gradient की यह gradient gradient वैसे तो काम यूज होता है लेकिन यह कहीं कहीं या आपके background करेट करने के लिए या कुछ interesting effects करेट करने के लिए यह भी आप इस्तमाल कर सकते हैं अच्छा आप यहां पे मैं white colors को अगर change करूँ यहां पे मैं blue कर दूँ और यहां पे मैं जनाबिया ली green color जो है वो choose कर अब अगर मैं radial apply करता हूँ तो यह देखें center में हमारा foreground color यानि के blue आ रहा है और corners के उपर radial gradient में हमारा green color आ रहा है अगर मैं इसको undo करके इसको उल्टा दूँ यानि के reverse कर दूँ colors को तो यह अब देखें अब center में हमारा foreground color यानि के green आ रहा है और sides में हमारा background color यानि के blue आ करके दिखाता हूं ये देखें आप रेडियल ग्रेडियन के अंदर भी जब जाते हैं तो आपको ग्रीन और ब्लू जो हैं उनका एक मिक्स नजर आ रहा है एक ग्रेडिंग नजर आ रही हैं दोनों की दोसो यहां पर एक बात याद रखें टोनल ग्रेडेशन हमेशा सिर्फ एक कलर की होना लाजमी नहीं है ये भी हो सकता है कि टोनल ग्रेडेशन जो है वो दो या दो से ज़्यादा कलर के आपस में मिक्स होने से बनें जैसे यहां पर आप लोग देख सकते हैं अगर यहां पर रहाँ ग्रेडियन इडिटर पर क्लिक करूं तो डिफरेंट ग्रेडि तो यह कुछ इस किसम की हमें शेकल दिखा रहा है अच्छा यहां पर एक और टिप भी सुनते जाएं कि अगर आप चाहते हैं कि आपका जो ग्रेडियंट है वह प्रॉपरली लगे तो आप इसको थोड़ा सा ज्यादा ड्रैग करें यह देखें अगर थोड़ा सा ड्रैक करू और दूसरे कलर के अंदर मिक्स होता हुआ हमें नजर नहीं आएगा लाज़ इसके लिए जरूरी है कि यह आप लाइन ड्रैग करें यह जरा लंबे रुख के अंदर ज्यादा लैंथ के अंदर आप ड्रैग करें अच्छा जिसी तना से यह डिफरेंट ग्रेडियंट आपक मिल सकते हैं यह देखें यह काफी डिफरेंट कलर्स के ब्लू और गोल्डन है बहुत सारे यहां पर आपको इंटरस्टिंग यह वो ग्रेडियंट आपको देखने को मिलेंगे अच्छा एक आखरी इंपॉर्टन बात मैं आपको यहां पर ग्रेडियंट के अवाले से बतात है चले मैं यह करता हूं कि मैं यहां पर आके पोटो एडिटर में आके इसको मैं चूज करता हूं और अब मैं क्या करता हूं कि यहां पर मैं आल्ट के साथ क्लिक करता हूं जैसे ही मैं आल्ट प्रेस करके यहां पर क्लिक करूंगा यहां पर आप देखें यह एक निया मेरे आइकोन पांस में अएकन के साथ में के सिर्सक्राइब आएका लिए नियरे डायminister के साथ में अकंड़ आइकोन्स कि अच्हाइब चाहिए पांने पांस में तो भीकLाइ दिस्याइब करेंगे एक्सितन में अच्छाइब पएक्णि में यह विद्सक्ति हरां अच्छा अगर मैं Alt के साथ यहां पर क्लिक करूँ तो यहां पर मेरे पास यह एक option आ गई है इस पर double click करके यहां पर मैं कोई और कलर भी इस gradient के अंदर add कर सकता हूँ इसी तरह से मैं जितनी मर्जी बार Alt पर क्लिक करता जाँ और यहां से नएने colors अपने इस gradient में add करता जाँ यह देखें यह different colors मैं इसके अंदर यहां पर add करता जा रहा हूँ इसके बाद मैं अगर new पर क्लिक करता हूँ तो यह देखें यहां पर यह मेरा एक new custom gradient जो के मैंने भी खुझ से create किया है यह यहां पर आगया है अगर इसको मैं यहां पर apply करके आपको दिखा हूँ तो यह देखें यह multi-colored एक gradient जो है यहां पर आप देख सकते हैं तो दोस्तों यह आपने देखा कि gradients आप ना सिर्फ बने बना इस्तमाल कर सकते हैं बलके खुझ से create भी कर सकते हैं Photoshop में दोस्तों इस lesson में आप लोगों ने gradients यूज करना सीखें मैंने आप लोगों को यह भी बताया कि gradients होते क्या हैं और इनको हम किस तरह से बहुत ही खुबसूरत color mix करने के लिए और colors के combinations बनाने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं gradient का सबसे ज़्यादा इस्तमाल background क्रियेट करने के लिए होता है जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुक हूँ आप लोगों ने gradients को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर करना है और आप लोगों ने कोशिश करनी है कि different color combinations के तुरू different gradients कुछ से create करें जैसे कि मैंने आप वो create करना सिखाया और उनको अपने पास photoshop में save रखें ताके आने वाले वक्त में design बनाते वे ये gradients आपके काम आ सकें तो दोस्तों मैं अमीद करता हूँ कि आप लोगों को gradients के lesson का मज़ा आया होगा और आप इसको मजीद explore भी करेंगे आने वाले lesson में इंशाला ताला photoshop की किसी नई टेकनीक या किसी नए feature के साथ आप लोगों से मुलाकात होगी